आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट आल चने की दाल, यानी Lauki और चने की दाल। तो बिल्कुल नया तरीका आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिना मेहनत, बिना मसाला पीसे, बिना ग्रेवी के फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एकदम नए तरीके से आल चने की दाल। और रेसिपी पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेते हैं चने की दाल। ये जो चने की दाल है मैंने वन थर्ड कप ली है। तो आपकी Lauki पे डिपेंड होगा कि आपको यहाँ पर चने की दाल कितना यूज़ करना है। अब chana dal में पानी डालकर इसे अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो दो से तीन बार इसे बढ़िया से धोइए ताकि जितनी भी गंदगी है ना इसकी निकल जाए। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, चने की दाल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी, लेकिन पानी हमें नॉर्मल नहीं डालना है। हम यहाँ पर गर्म पानी का यूज़ करेंगे क्योंकि दाल को हमने यहाँ पर पहले से भिगो कर नहीं रखी है। अगर हम गर्म पानी डालेंगे ना तो कुछ ही देर में दाल हमारे यहाँ पर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। चलिए इसे कवर कर देते हैं और कवर कर कर साइड में रख देंगे जब तक हम यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए अब मैंने यहाँ पर ली है आधा किलो Lauki. Lauki जो है एकदम पतली मैंने यहाँ पर ली है ताकि इसमें बीज कम निकले। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटी Lauki लोगे ना तो थोड़ी हार्ड होती है और वो इतने अच्छे से पक भी नहीं पाती है। तो कोशिश यही करें कि थोड़ी सी पतली और फ्रेश Lauki लें। यहाँ पर देखिए इनके मैंने थोड़े से बड़े बड़े गट्टों में इन्हें कट कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक कुकर लेते हैं और कुकर के अंदर डाल देंगे हम ये चने की दाल। तो दाल में से मैंने सारा पानी अलग कर लिया है और आप देख सकते हो ना दाल यहाँ पर थोड़ी सी फूल भी गई है क्योंकि हमने यहाँ पर गर्म पानी का यूज़ किया है। अगर आपके पास समय है तो आप इसे दो घंटे के लिए भिगो कर भी रख सकते हो। चलिए इसी के अंदर अब हम यहाँ पर डाल देते हैं Lauki. तो Lauki को भी थोड़े से बड़े गट्टों में ही कट करें। अगर आप बहुत ज़्यादा बारीक करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा मैशी हो जाएगी। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो कप, पहले एक कप डाला है और एक कप पानी हमने यहाँ पर और डाल दिया है। चलिए इसी के साथ अब हम यहाँ पर कुछ और चीज़ें डाल देते हैं। जैसे एक मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बड़ा साइज़ का प्याज जिसे मैंने लंबाई में काट लिया है। आठ से दस डालेंगे लहसुन की कलियाँ। एक इंच अदरक को मैंने थोड़ा बारीक बारीक काटा है ताकि अच्छे से ये कुक हो सके। इसी के साथ दो हरी मिर्ची ली है, इसे भी आप लंबाई में ही कट कर लीजिए। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। तो टमाटर की सबसे पहले कैप को अलग कर लेते हैं और टमाटर को भी इसी तरह हम दो भाग में कट कर कर डालेंगे। तो बहुत ही फटाफट से सब्जी बनने वाली है। चलिए अब हम इसमें फ्लेवर के लिए डाल देते हैं थोड़ा सा टुकड़ा तेजपान के पत्ते का। एक पूरा नहीं डाला है, बहुत बड़ा था तो मैंने आधा ही डाला है। एक इंच में यहाँ पर डाल रही हूँ दालचीनी का टुकड़ा और एक हम डाल देते हैं स्टार फूल। इसी के साथ यहाँ पर कुछ बेसिक से मसाले डाल देते हैं, जैसे एक चम्मच नमक, एक चम्मच डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। आप अपने स्वाद अनुसार नमक और लाल मिर्च का यूज़ कर सकते हो। और आधी चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर। इसी के साथ डाल देते हैं एक चम्मच धनिया पाउडर।
अब एक बार इन सभी चीज़ों को पहले हम चम्मच से मिक्स कर लेते हैं, ताकि हमने यहाँ पर जितने भी मसाले डाले हैं ना, ये पानी में बढ़िया से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर देख सकते हो ना फ्रेंड्स, पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि Lauki में भी पानी होता है और जो भी हमने प्याज और टमाटर वगैरह डाले हैं ना, उसमें भी ऑलरेडी पानी होता है। तो पकने के लिए बस इतना पानी ही काफ़ी है। चलिए अब हम क्या करेंगे, कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसमें तीन बीसल लगा लेंगे या फिर इतनी सीटी लगा लें कि चने की जो दाल है ना बढ़िया से कुक हो जाए। तो ये लीजिए, कुछ ही देर में कुकर भी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स, सभी चीज़ें यहाँ क्या बढ़िया से कुक हुई है। अब जो ऊपर ये खड़े मसाले दिख रहे हैं ना, इन्हें निकाल लेते हैं क्योंकि इनका जितना भी फ्लेवर है दाल में बढ़िया से आ चुका है। तो तेज़पान का पत्ता है, दालचीनी है और ये स्टार फूल है, इसे अलग कर देती हूँ मैं। तो ये जितने भी हमने यहाँ पर खड़े मसाले डाले हैं ना, इससे दाल का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आने वाला है। और टमाटर के ऊपर जो छिलके दिख रहे हैं ना, इसे भी निकाल लेते हैं। तो बहुत ही ईजीली ये निकल जाते हैं। तो वैसे तो छिलका निकालना आपके ऊपर है, आप निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं, लेकिन निकालेंगे ना तो दाल बिल्कुल एक साथ दिखेगी। तो यहाँ पर देखिए दो टमाटर मैंने डाले थे, तो दोनों के छिलकों को मैं इसी तरह से अलग कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जितनी भी चीज़ें हमने डाली थी ना, बिल्कुल परफेक्टली कुक हुई है। आप दाल देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा मैशी नहीं हुई है और Lauki के भी बढ़िया से यहाँ पर पीस दिख रहे हैं। तो एक बार हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा मैश कर लेते हैं। तो ऐसा करने से जो हमारी दाल की थिकनेस है ना, बिल्कुल परफेक्ट रहेगी, यानी दाल अलग Lauki अलग ऐसा नहीं लगेगा। और अब हम इसके अंदर डाल देते हैं पानी। तो इस समय मैं यहाँ पर गर्म पानी का ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सारी चीज़ें पहले से ही कुक हैं। और पानी यहाँ पर आप अपनी आवश्यकता अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हो। तो मैं तो इसे पूड़ी के साथ खाने के लिए बना रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा पतला मैं इसे नहीं रखूँगी। चलिए अब मैंने यहाँ पर तड़का पैन में एक चम्मच तेल को बढ़िया से गर्म कर लिया है। एक बड़ा चम्मच तेल मैंने यहाँ पर लिया है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए, आधी चम्मच राई डाल देंगे, आधी चम्मच डाल देंगे जीरा, वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें डालेंगे हींग। बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है हींग का इसमें। इसी के साथ एक चम्मच मैंने यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, तो ये भी इसमें डाल देंगे। और जब सभी चीज़ें थोड़ी सी फ्राई हो जाती है, इसके बाद ये तड़का डाल देंगे दाल के अंदर। तो काश्मीरी लाल मिर्च डालने से दाल का कलर बहुत ही बढ़िया आता है, साथ ही दाल हमारी बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, क्या बढ़िया सा दाल का टेक्सचर लग रहा है। लेकिन इसे अभी हम कुछ देर के लिए बॉईल और करेंगे। तो इसे चढ़ा देते हैं गैस पर और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और कुछ देर के लिए हम इसे बॉईल होने देंगे, मतलब कुक होने देंगे। तो केवल चार से पाँच मिनट के लिए ही हम इसे पकाएंगे ताकि जितने भी मसालों का फ्लेवर है इसमें बढ़िया से आ जाए। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, क्या बढ़िया से दाल हमारे यहाँ पर कुक हो रही है। तो इस तरह से आप जब आल चने की दाल बनाओगे ना, तो आपको ना मसाले पीसने पड़ेंगे, ना ही किसी ग्रेवी की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, Lauki को आप क्या कहते हो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए कि जैसा कि मैं इंदौर की तरफ से हूँ तो वहाँ पर Lauki को आल कहा जाता है और इस सब्जी को वहाँ पर आल चने की दाल ही कहते हैं।
तो यहाँ पर देखिए अब एक चम्मच मैंने डाल दी है कसूरी मेथी और इसी के साथ डाल देंगे बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर नींबू का रस भी डाल सकते हो, इससे भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस गर्मा गर्म दाल को आप चाहें तो चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर गर्मा गर्म पूड़ी के साथ इसे सर्व कीजिए। तो ये आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरी इस रेसिपी को आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में ज़रूर से शेयर कीजिए और इसी तरह से नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।